हाय दोस्तों, welcome back to my channel. आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आप लोगों के लिए गाठिया की रेसिपी लेके आई हूँ। जो बेसन के गाठिए बनते हैं वो मार्केट में भी मिलते हैं दोस्तों, मैंने घर पे बनाई है तो थोड़ी सी क्लिप मैंने आप लोगों के लिए ऐड कर दी है इस वीडियो में, आप देख लीजिएगा। अगर आप लोगों को पूरी वीडियो गाठिया की चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा, तो मैं एक वीडियो और आपको आप लोगों के साथ लेके आऊँगी, शेयर करूँगी किस तरह से गाठिया की रेसिपी, गाठिया बनाए जाते हैं। सो एंजॉय कीजिए दोस्तों, वीडियो मेरी फुल फुल वॉच कीजिएगा, स्किप मत करिएगा। आइए इस तरह से गाठियाँ, कड़छुल जो होता है हमारे पास, झारा जो होता है जिससे पूड़ी हम निकालते हैं, उससे हमने थोड़ा सा बेसन जो था, बेसन की क्वांटिटी आप देख सकते हैं, सॉफ्ट है बिल्कुल, टाइट बेसन नहीं है। जैसा कि मैंने बताया, आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए तो मैं आप लोगों को शेयर कीजिएगा मेरे साथ कि आपको चाहिए है गाठिया की रेसिपी, तो मैं आप लोगों के साथ दूसरे वीडियो में शेयर कर दूंगी दोस्तों। ये आ, ये गाठिया जो मैंने बनाया है ये झारे से भी बनाया जाता है, जो झारा मार्केट में भी मिलता है, और गाठिया भी मार्क मार्केट में मिलते हैं, लेकिन अपने घर पे बनाने की बात ही और होती है दोस्तों। इस तरह से इसको फ्राई कर लेना है हल्का हल्का, बस बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है। इसको निकाल लेंगे दोस्तों। इसको निकालने के बाद गाठिया मैंने बहुत सारे बनाए हैं, अभी दिखाएंगे आपको दोस्तों। ये तो मैं थोड़ी सी बोला बताया मैंने आपको, क्लिप शेयर कर रही हूँ। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं दोस्तों तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा एंड बेल आइकन की बटन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों। आगे दी जाने वाली जो भी वीडियो मेरी आएंगी आपके लिए, उसमें आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल सके। सो आप लोग देख सकते हैं मैंने गाठिए निकाल लिए हैं सारे, ठीक है। ये इधर मेरे गाठिए सारे तैयार हैं। ये देखिए मैंने पहले से ही निकाल के रखे थे, बस आप लोगों के साथ शेयर करना था मुझे, ताकि आप लोगों को पता चल सके कि घर पे गाठिए निकाले हैं मैंने। आप लोग बताइएगा कमेंट बॉक्स में, आप लोग को चाहिए अगर रेसिपी तो उसकी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी दोस्तों। मुझे भी बहुत खुशी मिलती है आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, कोई भी रेसिपी है छोटी बड़ी जैसी भी हो, मैं जैसी कर पाती हूँ दोस्तों। अगर मेरी कोई गलतियाँ होती हों तो प्लीज़ आप बताया बताया करिए। यहाँ मैंने प्याज, अदरक, लहसुन, टमाटर और जैसा कि सब्जी में धनिया गार्निश के लिए डालते ही हम लोग, तो वो मैंने रखा है, आपको दिखा दिया है। इधर हल्दी, काला नमक है, भुना जीरा है, लाल मिर्च है, धनिया पाउडर, थोड़ा सा सादा नमक है।
ये गाठिया हम एक साइड उठा के रख देंगे। ये देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं दोस्तों, बिल्कुल सॉफ्ट नहीं है। इसमें हमने जो उसका डो लगाया था वो थोड़ा सॉफ्ट था, इसलिए सॉफ्ट बने हैं। ये देखिए इधर मैंने एक प्याज लिया था दोस्तों, तो आधा हम इसमें मिक्सी के जार में क्या करेंगे, ग्राइंड कर लेंगे। पेस्ट बनाएंगे, लेकिन पेस्ट बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना है, थोड़ा दरदरा रखना है। टमाटर भी इसमें काट के डाल देंगे। लहसुन अदरक डाल दिया है दोस्तों, खाली थोड़ा सा प्याज बचाया है मैंने, मतलब आधा प्याज डाल दिया है इसमें मिक्सी के जार में, और आधा मैंने बचा लिया है जो कि हम आगे यूज़ करेंगे। टमाटर कट करके डाल दिया है, अब इसका हम पेस्ट बना लेंगे। इसका पेस्ट बनाने के बाद हमको सब्जी की तैयारी करनी है। सो आगे देखिएगा दोस्तों, ये देखिए पेस्ट बन गया है। बस इस तरह से पीस लेना है। इधर एक बाउल ले लिया है हमने, इधर हम थोड़ा सा दो चम्मच दही लेंगे। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए दोस्तों, इसकी ग्रेवी जो है रिच करने के लिए यमी यमी जो टेस्टी ग्रेवी होती है, इसका टेस्ट टेस्ट ग्रेवी में ही आता है, सारा टेस्ट ग्रेवी में ही दोस्तों होता है। तो ये मसाले सारे हम ड्राई जो हमने सूखे मसाले लिए थे सारे इसी में हम डाल देंगे। आप लाल मिर्च अगर डालना चाहें डालिए, स्किप करना चाहें स्किप कर सकते हैं। बच्चों जो जैसे बच्चे नहीं खाते, कम पसंद करते हैं मिर्चा तीखा, तो आप हरी मिर्च भी एक इसमें मिक्सी के जार में एक से दो मिर्च पीस सकते हैं। बाकी आप कलर वाली मिर्चा जो कस्तूर वो देखिए काश्मीरी मिर्चा आती है, लाल वाली काश्मीरी मिर्च, वो भी आप कलर के लिए डाल सकते हैं, लेकिन कलर के लिए कोई वो नहीं है। टेस्ट अगर अच्छा आए मिर्चा थोड़ी डालिए, बच्चे जितना पसंद करें उतना अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। ज़्यादा तीखा नहीं पसंद हो तो उस हिसाब से डालिएगा, स्किप कर दीजिएगा। आगे तेल ले लिया हमने कढ़ाई में, उसी सेम कढ़ाई का तेल निकाल दिया था और थोड़ा सा तेल ले लिया है मैंने, डेढ़ चम्मच दो चम्मच के करीब, और डाला है जीरा, इधर डाला है हींग। ये तड़के का जैसे ही हमारा जीरा, हम जो ने जो हमने प्याज का कट करके थोड़ा सा रखा था ना आधा अलग से, जो हमने मिक्सी के जार में नहीं पीसा था, ये इसी में हम भून लेंगे। बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है प्याज, हल्का सा ट्रांसलूसेंट हो जाए, इसका कलर हल्का सा चेंज हो, बस। उसको भूनने के बाद फिर जो मसाले हमने मिक्सी के जार में पीसे हैं दोस्तों, उनको क्या करेंगे हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा हो गया है प्याज, प्याज को बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, बस कलर हल्का सा चेंज हो। ये हमने पेस्ट अपना डाल दिया है इसमें, अपना नहीं मतलब टमाटर प्याज का पेस्ट <laughs> वो हमने डाल दिया है।
देखिए इसको मिला देंगे अच्छे से, भून लेंगे। अच्छे से भूनना है, तेल छूट जाए। देखिए बिल्कुल एकदम कलर बिल्कुल रेड रेड हो गया है, क्योंकि हमने लाल मिर्च डाली थी, टमाटर भी इधर डाला है। अब ये दही का जो हमने पेस्ट बना के रखा था, जिसमें सूखे मसाले हमने मिलाए थे, इसे अच्छे से दही का पेस्ट जो मसाले थे वो फे, फेंट लेना है। बाउल में जो हमने लिया था अच्छे से फेंट के रख देना है, ताकि हमारे मसाले थोड़े से फूल जाएँ। ये देखिए कढ़ाई में जब हमने दही का पेस्ट डाला है, तब दोस्तों हमने गैस क्या करी है, गैस की फ्लेम ऑफ़ कर दी है, क्योंकि दही डालते समय ये ध्यान रखिएगा दही हमारा फट सकता है। उसी बाउल में थोड़ा सा हमने पानी ले लिया है, मसाले को सारे हिला के निकाल देंगे। ठीक है, अब इसको अच्छे से मिलाएंगे। मिलाने के बाद गैस की फ्लेम ऑन करेंगे लो पे, क्योंकि दही फटने के चांसेस होते हैं, इसलिए हमेशा जब भी दही का पेस्ट बना के डालें, कढ़ी भी देखिए हम बनाते हैं तो उसको हिलाते रहते हैं, नहीं तो वो कढ़ी फट जाती है हमारी। तो इस हिसाब से महिलाएं जो लेडीज़ होती हैं खाना बनाती हैं वो सब जानती हैं, जो नहीं जानती हैं वो मेरी रेसिपी पे बने रहिए, आपको आगे आगे बताते रहेंगे दोस्तों, आप लोग देखते रहिए। देखिए तेल ऐसे से तेल मसाले से रिलीज़ हो जाना है, दही जो डाला है उसका भी छूटेगा। तो इसमें जो ऑयल <clears throat> जो तेल हमारा निकलेगा मसाले का, हमारा नहीं मसाले का तेल जो भी निकलेगा दोस्तों, इसको ढक के थोड़ा सा पकाना है, हल्का सा ढक देंगे इसको कवर करके दो तीन सेकंड के लिए, ज़्यादा देर नहीं, बस। इसके बाद देखेंगे इसे, देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। देखिए तेल कैसे छोड़ दिया इसने मसाले ने सारा, कितने अच्छे लग रहे हैं मसाले। तो मसाला <clears throat> मसाला यार जैसे भी हम लोग बनाते हैं आप देखिएगा, जैसे भी मसाले हम भूनते हैं और तेल हमारा पड़ता है, लोहे की कढ़ाई में अगर आप बनाएं तो और अच्छा, तो सब्ज़ी हमारी और टेस्टी बनती है। बाकी तो नॉन स्टिक चल गई हैं, आप सब बनाते हैं, नॉन स्टिक में हम भी बनाते हैं दोस्तों, लेकिन जो भी ऐसी सब्जियां होती हैं वो लोहे की कढ़ाई में ही टेस्टी बनती हैं। ये हमने गाठिया डाल दी है इसमें, गाठिया हल्के से भून लेंगे मसाले में, फिर इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे आधा कटोरी पानी। अगर आपको यहाँ पे ग्रेवी रखनी है तो आप दो कटोरी पानी इसमें लगा सकते हैं, जो भी आपका मतलब बाउल है या कप है उस हिसाब से लगाइएगा कि ग्रेवी थोड़ी देर पकने के बाद थोड़ी, बहुत ज़्यादा रनी नहीं बनानी है इसको।
आप देख सकते हैं, मैंने ज़्यादा पानी नहीं डाला है क्योंकि मैंने जैसा कि बताया पहले वीडियो में शुरुआत में कि बच्चे मेरे पूड़ी के साथ बोल रहे थे तो मैंने ज़्यादा ग्रेवी नहीं की है। इस तरह से लिक्विड वाली मसाले से रखी है। देखिए दोस्तों, सब्ज़ी हमारी बनके तैयार है। मसाले में बिल्कुल एकदम मिल गई है। इसी में तरी अगर करना चाहें तो आप थोड़ा सा छोड़ दीजिएगा। थोड़ी देर उससे बॉयल आने के बाद धनिया डाल के अपना एंजॉय कर सकते हैं राइस के साथ, पूड़ी पराठे के साथ। आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी दोस्तों, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आप बना के ज़रूर देखिएगा और पूरी वीडियो वॉच कीजिएगा। वीडियो स्किप मत करिएगा दोस्तों, क्योंकि वीडियो स्किप करने से क्या होता है थोड़ी थोड़ी क्लिप अगर आप नहीं देखेंगे बीच बीच में स्किप करेंगे तो आप लोगों को नहीं पता चलेगा कैसे बनना है, क्या करना है इसमें। और जैसा कि मैंने बताया गाठिया की रेसिपी आपको चाहिए तो मेरे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा दोस्तों। प्लीज़ एंजॉय कीजिए मेरी रेसिपी, बना के देखिएगा। Thank you दोस्तों, मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। बाय बाय दोस्तों।